हाई अब्रिवन वेलकम टू सांशिया ब्रेंटी आज कलके डिजिटल वर्ड में एक सेक्योर पासवर्ड होना उतना ही जरूरी है जितना की कोविड-19 पैंडेमिक के टाइम में सेफ रहना जरूरी है तो इसी कंटेक्स्ट में वर्ड पासवर्ड डे सेलिबरेट किये जाता ह तो बर्ड पासवर्ड डे जो है हर साल जो में मन्त होता है उसका जो फर्स्ट थस्डे होता है तो उस दिन बर्ड पासवर्ड डे सेलिबरेट किये जाता है आज जो है वो फर्स्ट थस्डे है में मन्त का इसलिए आज जो है वो बर्ड पासवर्ड डे सेलिबरेट किये जा तो इसका मेन मोटो जो है डाट इस टू परमोड दा बैटर पासवर्ड हैबिट और यह बहुत जरूरी है कि आपका जो पासवर्ड है लॉंग हो यूनीक हो थोड़ा कंप्लेक्स पासवर्ड हो ताकि आप अपने आपको और आपकी जो बैलियोबल इंफरमेशन है किसी भी व हैं जिससे आप अपने आपको बचा सकते हैं तो फ़र्स्ट्ट इंग इस कि जो अपना पासवर्ड है उसको चेंजь करते रहें जो अपना ओल्ड़ पास्पर्ड हैं हर कुछ महिंद हमें चेंज करते रहें और जो पासवर्ड आपका लंबा होना चाहिए जितना अप्लेक में अपना जो पास्वर्ड है कभी भी अपने कंप्यूटर्स या अपने फॉन में सेव करके ना रखें दूसरी बात कि जब भी आप अपना काम में आपका काम खतम हो गया है तो आपका लैप्टॉप है या आपका फोन है तो बहां से आप हमेशा लोग ओफ करें ठीक है अपर लेटर भी यूज करो लोड़ लेटर भी यूज करो अल्फावेट के उसमें नमबर्स भी यूज करो और कुछ स्पेशल क्रेक्टर भी यूज करो जैसे कि डॉलर है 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 या एंड का साइन है तो इस तरह से जितना कंप्लेक्स आप पास्वर्ड बना जखते हैं अपना पास्वर्ड है एक ही पास्वर्ड जो अपने सभी अकांट के लिए यूज ना करें कभी भी क्योंकि एक पास्वर्ड अगर आपका ब्रीच हो गया जिसका मतलब आप hackers को एक easy hat दे रहे हो कि आपके जितने भी accounts हैं वो उसको breach कर सकता है जिसलिए कभी भी अपना एक ही password same password अपने सभी accounts है सभी system के लिए use ना करें तो this was all about today's lecture and I hope आपको पसंद आया होगा तो एक अच्छी जानकारी मिली होगी आपको तो क्रिपया शेर करना न भूले सब्सक्राइब करें लाइक करें with this I will say thank you stay happy stay blessed and stay safe thank you